सरकार विशेश परिस्थितियों में फेस्बुक, वाटसेप, टेलीग्राम और इंस्टाग्राम जैसे सोशल मीडिया माध्यमों पर रोख लगाने को लेकर विचार कर रही है दूर संचार विभाग ने इनके मालिकों से पत्र लिख कर आईटी कानून की धारा 79 एके तहत इन एप्लिकेशन्स पर रोख लगाने के संदर्भ में उनकी राय मानगी है विभाग राष्ट्रिय सुरक्षा और शार ती व्यवस्था को लेकर खत्रे की स्थिती में इन एप्स पर प्रतिबंध लगाने का विचार कर रही है बीते दिनों सरकार ने वाट्सेप के जर्ये फैलाए जा रहे अफवाहों को रोखने के लिए कमपनी से उनकी रणिनीती के विशय में पूछा था सरकार का कहना है कि इस पर उनका जवाब संतुष्ट जिनिक नहीं है सरकार ने कमपनी से वाट्सेप संदेशों के मूल स्रोत की जानकारी उपलब्ध करवाने के लिए कहा था लेकिन कमपनी ने यह जानकारी देने के बारे में कोई प्रतिबधता नहीं जताई है जिसके बाद सरकार ने यह महत्वपूर्म कदम उठाया है आधिकारक सूत्रों ने बताया कि सूचना विभाग ने वाटसेप को हिदायत दी है कि वे अपने जिम्मेदारेों से भाग नहीं सकते वाटसेप पर फैलाई गए फेक खबरों की वजह से कई ऐसे घटनाए सामने आये हैं जिन में बेकसूर लोगों को अपनी जिंदगी गवानी पड़ी भीर ने गतल सूचनाओं के आधार पर पीट-पीट के उनकी जान ले ली सरकार ने वाटसेप के माध्यम से फैलाई जा रहे फरजी खबरों को रोटने के लिए कमपनी की आवश्यक कदम उठाने के निर्देश दिये हैं